वेलकम टू नवांकुर डिजी लेशन्स फ्रॉम दा हाउस ओफ नवांकुर टोड़ीज बी आर गोईंग टी स्टडी लेशन सेवन दा फिस एंड दडग तो चली सुर करते हैं एक मचली अपनी सहिलियों के साथ तैर रही थी सी शौ सचिन उसने सचिन को देखा वह समुद्र के किनारे बैठा था वह मचली पकड रहा था वह मचली अपनी सहिलियों के पास गई और कहा लेट्स गो सम्वियर एल्स और ही विल कैच अस एंड इट अस अप चलो कहीं और चलें बरना वह हमें पकड लेगा और हमें खा जाएगा तब उसे एक संग मिला और बिग किंग सेल एंड हंग इट तू दा हुक एक बड़ा राजा संग और उसे हुक में टांग दिया सचन लगता है मेरी हुक में एक बड़ी मचली फस गई है let me pull it out oh what's this मुझी एसे बाहर खींचना चाहिए अरे यह क्या it is a किंग सेल नौटा फिस यह मचली नहीं बड़ा राजा संग है oh how unlucky I am अरे मैं कितना बदनसीब हूँ the fish laughed and laughed मचली हसी और हसी हा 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 अड़क saw the fish and said एक बतक ने मचली को देखा और कहा you are very clever तुम बहुत चत्र हो come let's play आओ हम खेलें the fish said thank you मचली ने कहा धन्यवाद thank I am getting late मैं समझती हूँ कि मुझे देरी हो रही है I must run home bye bye मुझे घर जाना चाहिए bye bye चलिए exercise का पहला question लेते है read and learn पड़ो और सीखो इस question में s और sh से सुरू हने वाले words को हम पढ़ेंगे और सीखेंगे यहाँ पर s का sound निकलता है sa और sh का sound निकलता है sha मैं दोनों words को एक के बाद एक पढ़ूँगा आपको उससे बनने वाले sound को ध्यान से सुनना है पढ़ती है sign, shine, sip, ship, sell, shell, see, she, soar, shore समझाया अर्थात यदि कोई bird single s से शुरू होता है तो उसका sound निकलता है सरूंते वाला sa और यदि कोई bird s से शुरू होता है तो उसका sound निकलता है सक्करवाला sha समझाया तो इसमें हमने सरूंते वाला sa और शक्करवाला sha इन दोनों sound को पहचानना सीखा चली word power का question लेते हैं rearrange these letters to make a word and write them इन बर्णों को सही क्रम में जमा कर सब्द बना और लिखो उदाहरण के तोर पर for example w im s इसकी सही spelling बनेगी s w i m sim means होता है तेरना चली अगली spelling देखते हैं a e s इसकी सही spelling बनेगी s e a c c means होता है समुद्रू double l e s h इसकी सही spelling बनेगी s h e double l sell means होता है संक अगली spelling देखते हैं h l u a g इसकी सही spelling बनेगी l a u g h laugh means होता है हसना अगली spelling देखते हैं a w s इसकी सही spelling बनेगी s a w show so means होता है देखा अगली spelling देखते हैं a e s h p इसकी सही spelling बनेगी s h e p seep seep means होता है भेड चली अगला question देखते हैं choose the words from the circle beginning with s मतलब की सरोंते वाला सा and sh मतलब की शक्कर वाला सा and write them in the given space गोली में से वे शब्द चुनू जो s मतलब की सा और s h मतलब की शा धुनी से शुरू होते हैं तथा उन्हें दिये गए इस्थान में लिखिए हम इस सरकल के अंदर से सबसे पहले सा मतलब की सरोंते वाले सा धुनी से प्रारम होने वाले words लेंगे और उनको लिखेंगे पहला word है scene मेंस होता है देखा दूसरा word है cell मेंस होता है बेचना तीसरा word है set मेंस होता है जमाना मतलब किसी चीज को ब्यवस्थित करना she s e a c c मेंस होता है समुद्ध चलिए अब हम s h मतलब की शा शक्कर वाले सा से शुरू होने वाले words देखेंगे sheep sheep मेंस होता है भेड और यदी हम pulling के लिए यूज़ करना चाहें तो हमें he का यूज़ करना पाता है चलिए अब इस चेप्टर के question answer complete करती है पहला question है What was Sachin doing? Sachin क्या कर रहा था? Answer होगा Sachin was sitting on the he shore Sachin समुद्र के किनारे बैठा था Second देखते हैं What was the fish doing? मचली क्या कर रही थी? The fish was swimming with her friends मचली अपनी सहेलियों के साथ तैर रही थी Tीसरा है What did the fish do after Seasher Sachin? Sachin को देखने के बाद मचली ने क्या किया? The fish told her friends to keep away मचली ने अपनी सहेलियों को दूर रहने को कहा चोथा question देखते हैं Why did the fish do show? मचली ने ऐसा क्यों गिया? Answer है She wanted to save her friends वह अपनी सहेलियों को बचाना चाहती थी Last देखते हैं What did the fish hang on the hook? मचली ने हुक में क्या लगा दिया? Answer है The fish hang a king's cell on the hook मचली ने हुक में एक राजा मतलब की बड़ा संख लगा दिया चली अगला कॉशन देखते हैं Write T for true and F for false statements सही कथन के लिए T और गलत कथन के लिए F लिखो पहला है Sachin wanted to catch fish Sachin मचली पकारना चाहता था Answer होगा T, T for true Next He got a big fish on the hook उसने पाया की हुक में एक बड़ी मचली आई इसका Answer होगा F अगला है Sachin had a king cell on his hook Sachin के hook में राजा संक आ चुका था Answer होगा T, T for true चोथा है A duck wanted to be the fish friends बतक मचली को मित्र बनाना चाहती थी Answer होगा T पांचवा है Sachin was fishing in a river Sachin नदी में मचली पकड़ रहा था F चली लास्ट लेते हैं The fish was clever मचली चतुर थी Answer होगा T T for true चली अब लास्ट question देखते हैं How many small fish are there in side the big fish Write the numbers and color the small fish इस बड़ी मचली में कितनी छोटी मचलिया हैं उनकी संख्या लिखो और छोटी मचलियों में रंग भरो तो चलिए ये आपके लिए homework है आपको संख्या बतानी है कि चित्र में कितनी बड़ी मचलिया हैं और कितनी छोटी मचलिया है